गुड इवनिंग, कैसे हैं आप? आज हम आम का grated यानी लच्छा अचार की सबसे आसान रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। ये एक quick और Instant Recipe है, इसे आप उसी समय बनाकर खा सकते हैं। तो आप देखिए इसका कलर कितना प्यारा आया है और इसे बनाना बहुत आसान है, खाने में ये बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए इस मुंह में पानी लाने वाले अचार की रेसिपी हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक किलो के करीब कच्ची kairi ली है, कच्चे आम लिए हैं। तो इसे मैंने अच्छे से धो के पोंछ लिया है। ये प्रोसेस करना ज़रूरी है, तो आप इसे अच्छे से सुखा दें और इसके बाद हम इसे पीलर से थोड़ा छील लेंगे। तो सारी अमिया को हम पहले ऐसे इस तरह से छील लेना है और इसके बाद हम इसे एक ग्रेटर की सहायता से kaddu kass कर लेंगे। तो ग्रेटर आप थोड़ा सा मोटा लें तो ज़्यादा बेटर है। तो इस तरह से हम इसे kaddu kass कर लेंगे। इसे कुचा भी कहा जाता है। तो इसकी सबसे आसान रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो ये इतनी जल्दी बन जाएगा कि आप खुद आश्चर्य करेंगे कि इतना टेस्टी अचार आप फटाफट बना सकते हैं। तो इसे मैंने अच्छी तरह से ग्रेट कर लिया। अब हम आगे का प्रोसेस भी करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने डेढ़ टेबल स्पून मेथी दाना लिया है और एक टेबल स्पून मैंने सौंफ लिया है। आप चाहें तो मेरे achar masala की रेसिपी देख सकते हैं, डायरेक्ट उसी से भी ये बना सकते हैं, पर मैं आपको फिर से ये प्रोसेस बता रही हूँ। इसे एक मिनट के लिए हम लो गैस पर सेक लेंगे, इसमें से अच्छी खुशबू आए तो गैस हम बंद कर देंगे। और इसके बाद इसमें हम दो टेबल स्पून राई की दाल डालेंगे। ये पीली सरसों है। और इसे हम गैस बंद करने के बाद थोड़ा सा गरम मसालों के साथ भून लेंगे। इसमें से भी अच्छी खुशबू आएगी और ये थोड़े से ड्राई हो जाएंगे। तो इसे हम दरदरा सा पीस लेंगे। achar masala की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चाहें तो डायरेक्ट वो भी डाल सकते हैं। इसे हमने दरदरा सा पीस लिया है। अब हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो आप जो भी ऑयल चाहें इसमें यूज़ करें, मैं वेजिटेबल ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप सरसों का तेल ले रहे हैं तो इसे स्मोक फ्लेवर तक गर्म करें, अच्छा धुआं उठने तक गर्म करें और उसके बाद इसे ठंडा करें। पर मैंने वेजिटेबल ऑयल लिया है तो इसे हल्का सा गर्म किया है मैंने, ज़्यादा गर्म इसे मैंने नहीं किया है। और इसे एक बाउल में निकाल रही हूँ और एक टेबल स्पून ऑयल इसी में छोड़ दूँगी मैं। और अब हम इसमें हींग पाउडर डाल देंगे सबसे पहले एक टीस्पून। ये हल्का गर्म है, ज़्यादा गर्म ऑयल में आप मसाले ऐड ना करें, ये जल जल जाते हैं और इसमें से अच्छी खुशबू नहीं आती। एक टीस्पून मैंने कलौंजी प्याज के बीज डाल दिए हैं इसमें। हाफ टी स्पून इसमें मैंने हल्दी पाउडर डाला है। दो टेबल स्पून, डेढ़ टेबल स्पून मैंने इसमें रेड चिली पाउडर डाला है। दो टेबल स्पून के करीब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप थोड़ा बहुत बाद में एडजस्ट कर सकते हैं टेस्ट करने के बाद।
अब हमने जो मसाला पीसा था दरदरा सा, वो भी इसमें हम पूरा ही डाल देंगे और इसे हम थोड़ा सा मिला देंगे। इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है, ये बिल्कुल रेड कलर का बनता है, देखने में भी ये बहुत ही टेम्पटिंग लगता है। इसमें हमने 10-12 दाने काली मिर्च के और एक तेज पत्ता भी डाल दिया, इसे भी हम मिला देंगे। इस रेसिपी को प्लीज़ एक बार आप बना के ज़रूर देखिए, आपको ये 100% बहुत बहुत पसंद आने वाली है। तो एक टेबल स्पून ऑयल मैंने पैन में छोड़ा था, इसमें हम इस kairi को पका लेंगे। जैसे हम जो इंस्टेंट वाली लौंजी बनाते हैं तो उसमें kairi को हम थोड़ा पकाते हैं तो वो उसी समय खाने लायक हो जाती है। तो इसे भी हम दो मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर पका लेंगे। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर हमने इसे दो मिनट तक पका लिया है, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना। इसके बाद जो हमने तेल में सारे अचार के मसाले डाल के रखे थे उसी में हल्का सा ठंडा होने पर ये grated आम भी हम डाल देंगे। तो बस लीजिए, हमारा इंस्टेंट लच्छा अचार बनके रेडी है। आम का grated अचार फटाफट बन जाता है। इसे हम बस अच्छी तरह से मिला देंगे तो ये बनके तैयार हो जाएगा। इसे अच्छी तरह से मिला लेने के बाद आप थोड़ा ऐसे कवर करके रखें, ये बिल्कुल ठंडा हो जाना चाहिए। और उसके बाद आप एक जार लें और उसे भी आप अच्छे से सुखा दें। जार बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए और इसमें आप बिल्कुल भी गीले चम्मच का यूज़ ना करें। जब भी अचार निकालें तो आपका स्पून सूखा होना चाहिए और आपका जार भी बिल्कुल सूखा होना चाहिए। तो इसी तरह की कुछ सावधानियाँ अगर आप रखेंगे तो आपका अचार बहुत लंबा चलेगा और इसकी सेल्फ लाइफ काफ़ी बढ़ जाती है। ये अब ठंडा हो चुका है तो इसे एक जार में मैं भर लेती हूँ। तो देखिए कितना टेम्पटिंग, कितना यमी ये लग रहा है। तो इस रेसिपी को तो दोस्तों ट्राई करना बनता है और प्लीज़ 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 मेरी इस रेसिपी को आप लाइक ज़रूर करें और शेयर करें दोस्तों और फ्रेंड्स के साथ। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ Sunita's Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नीचे दिए बेल बटन को भी आप क्लिक करें और रेड बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching. आपका दिन शुभ और मंगलमय हो।